गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और घर पर अपनी पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो बच्चों, आज हम अपनी पाठ्य पुस्तक रिमझिम की एक कविता पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है कक्कू। उम्मीद है यह कविता आपने याद भी कर ली होगी। तो बच्चों, आइए इस कविता की कुछ पंक्तियों को हम दोहराते हैं और कल जो वर्कशीट आपको दी गई थी उसे हल करते हैं। आइए कविता पढ़ते हैं। नाम है उसका कक्कू, कक्कू माने कोयल होता, लेकिन यह तो दिन भर रोता, इसीलिए हम इसे चिढ़ाते, इसको कहते शक्कू, कहते इसको शक्कू, नाम है उसका कक्कू। बच्चों, प्रस्तुत कविता एक ऐसे लड़के के बारे में कही गई है जिसका नाम कक्कू है। कक्कू मतलब पता है आपको क्या होता है? कोयल। और कोयल की बोली मीठी होती है, लेकिन यह दिन भर रोता रहता है और जरा सी ठिठोली करने पर, ठिठोली यानी हंसी मजाक करने पर भड़क जाता है, इसलिए इसे भक्कू कहते हैं। और यह हमेशा मुंह फुलाए रहता है और बात बात पे झगड़ा भी करता है, इसलिए इसको सभी लोग झक्कू भी कहते हैं। तो आइए अब हम इसी कविता से संबंधित वर्कशीट को हल करते हैं। तो प्रश्न संख्या एक है, कक्कू का अर्थ है। तो बच्चों, कक्कू का क्या अर्थ होता है? मोर, तोता, कोयल, हंस। कोयल। इस प्रश्न का सही विकल्प है कोयल। हमारा दूसरा प्रश्न है, कक्कू दिन भर क्या करता है? सोता है, रोता है, घूमता है, गाना गाता है। तो कक्कू दिन भर क्या करता है? रोता है। प्रश्न संख्या तीन, कक्कू को लोग किस किस नाम से पुकारते हैं? गप्पू, जप्पू, शप्पू।
टप्पू, निक्कू, मिक्कू, सक्कू, भक्कू, झक्कू, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प है सक्कू, भक्कू, झक्कू। प्रश्न संख्या चार, कक्कू पाठ से हमें सीख मिलती है। कक्कू पाठ से हमें क्या सीख मिलती है? हमें सबको चिढ़ाना चाहिए, हमें दिन भर खाना चाहिए, हमें सबके साथ प्यार से बात करनी चाहिए, इसमें से कोई नहीं। तो बच्चों, इसका सही विकल्प होगा हमें सबके साथ प्यार से बात करनी चाहिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए।
कक्कू वह जो सदा हँसाए, रोना उसे ज़रा न आए। चिड़िया के संग गाना गाए, संग मोर के झूमे नाचे। इसीलिए तो कभी कभी हम कहते उसको मिट्ठू।
ओके बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। हम फिर मिलते हैं आपसे अपने अगले रिवीजन।